कारंटी के तीन लाख रुपिय तक लोन भी मिल रहा है मुझे खुशी है कि एक साल के भीतर भीतर विश्व कर्मा भाई बहनों को चौदा सो करोड रुपिय का लोन दिया गया है यानि विश्व कर्मा योजना हर पहलू का ध्यान रख रही है तभी तो ये इतनी सफल है तभी तो ये लोगप्रिय हो रही है और अभी मैं मारे जितनरा माजी जी प्रदर्शनी का वर्ड़न कर रहे थे मैं प्रदर्शनी देखने गया था मैं देख रहा था कितना अध्वूत काम प्रंपरा ग्रूप से हमारे हां लोग करते हैं और जब उनको नए आदुनिक टेक्मोलोजी टूल मिलते हैं ट्रेजिंग मिलते हैं उनको अपना कारोवार बढ़ाने के लिए सीडमनी मिलता है तो कितना बड़ा कमाल करते हैं वो अभी मैं देख के आया है और यहां जो भी आप आये हैं मेरा आपसे भी आगरह हैं कि आप ये प्रदर्शनी जुरूर देखें आपको इतना गर्व होगा कि कितनी बड़ी क्र सांती आई है कि साथियों हमारे पारंपारिक काउसल में सबसे ज़्यादा भागिदारी कि एसी स्टी और ओबी सी समाज के लोगों की रही है अगर पिछली सरकारों ने विश्व कर्मा बंधों की चिंता की होती कि इस समाज की कितनी बड़ी सेवा होती है तेकिन कॉंग्रेस और उसके दोस्तों ने एसी एस्टी ओबी सी को जान भुज करके हमने तरकारी सिस्टिम से कॉंग्रेस की इस दलीप पिछडा विरोती सोच को खत्म किया है पिछले एक साल के आंकड़े बताते हैं कि आज विश्व कर्मा योजना का सबसे ज़्यादा लाब एसी एस्टी और ओबी सी समाज उठा रहा है मैं चाहता हूँ विश्व कर्मा समाज इन पारंपरी कारियों में लगे लोग केवल कारीगर बनकर न रह जाए बलकि मैं चाहता हूँ विश्व कर्मा भाई बहनेों के काम को MSME का दर्जा दिया है वन डिस्टिक वन प्रोडक्ट और एकता मौल जैसे प्रयासों के जरिये पारंपरी उत्पादों को की मार्केटिंग की जा रही है हमारा लक्ष है कि ये लोग अपने बिजनस को आगे बढ़ाएं ये लोग बड़ी बड़ी कंपनियों की सप्लाइच चेन का हिस्सा बनें इसलिए O.N.D.C. और जैम G.E.M. जैसे माध्यमों से शल्पकारों, कारीगरों और छोटे कारोबारियों को अपना बिजनस बढ़ाने में मदद का रास्ता बन रहा है ये शुरुवात बता रही है जो वर्ग आर्थिक प्रगती में पीछे छुट रहा था वो विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थे बवस्ता में एहम रोल निभाएगा करकार का जो स्कील इंडिया मिशन है वो भी इसे ससक्त कर रहा है कौशल विकास अभियान के तहट भी देश के करोलों नौजवानों की आज की जरुतों के हिसाब से स्कील ट्रेनी हुई है स्कील इंडिया जैसे अभियानों ने भारत की स्कील को पूरी दुनिया में पहचान दिलानी चुरू कर दी थी और हमारे स्कील मंत्राले हमारी सरकार बनने के बाद हमने अलग स्कील मंत्राले बनाया और हमारे जैन चोधरी जी आज ये स्कील मंत्राले का कारोबार देखते हैं उनके नेत्रुतों में इसी साल फ्रांस में वर्ल्ड स्कील्स पर बहुत बड़ा आयोजन हुआ हम ऑलिम्पिक की जो चर्चा बहुत करते हैं लिए उस फ्रांस में अभी एक बहुत बड़ा आयोजन हुआ इसमें कील को लेकर के हमारे थोटे थोटे काम करने वाले कारीगर और उन लोगों को बेजा गया था और इसमें भारत ने बहुत सारे अवर्ड अपने नाम किये हैं यह हम सब के लिए गर्व का विश्य है ताथियों महाराश्ट में जो अपार आउज्योगिक संभावना हैं उन में टेक्स्ट्राइल इंडस्ट्री भी एक है पिदर्व का यह इलाका यह हाइड क्वालिटी क कपास के उत्पादन का इतना बड़ा केंद्र रहा है लेकिन दसकों तक कॉंग्रेश और बाद में महा अगाड़ी सरकार ने क्या किया उन्होंने कपास को महाराश्ट्र के किसानों की ताकत बनाने की जगह उन किसानों को पदहाली में दकेल दिया ये लोग केवल किसानों के नाम पर राजनीती और ब्रस्टाचार करते रहे समस्या का समाधान देने के लिए काम तब तेजी से आगे बढ़ा जब 2014 में देवंद्रेगा फड़न विज्जी की सरकार बनी थी तब अमरावति के नांदगाव खंडेश्वर में तेक्स्टाइल पार का निर्माण हुआ था अब याद करिए तब उस जगह के क्या हाल थे कोई उद्योग वहाँ आने को तयार नहीं होता था लेकिन अब वही इलाका महराश्ट्र के लिए बड़ा आउद्योगी केद्र बनता जा रहा है साथियों आज पीएम मित्र पार्क पर जिस तेजी से काम हो रहा है उससे डबल इंजिन सरकार की इच्छा शक्ति का पता चलता है हम देज बर में ऐसे ही सेवन साथ पीएम मित्र पार्क थापित कर रहे हैं हमारा वीजन है फाइबर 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 फैबरी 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 फैशन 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 फॉरेंट यानि विजर्ब के कपाश से यहीं हाई क्वालिटी फैबरीक बनेगा और यहीं पर फैबरीक से फैशन के मुताबिक कपड़े तयार किये जाएंगे यह फैशन विदेशों तक एक्सपोर्ट होगा इसे किसानों को खेती में होने वाना नुक्षान पंध होगा उन्हें उनकी फसल की अच्छी किमत मिलेगी उसमें वैल्य एडिशन होगा अकेले पीएम मित्र पार्ट से ही यहां आठ से दस हजार करोड रुपिये के निवेश की संभावना है इससे बिदर्भ और महारास्त में युवाओं के लिए रोजगार के एक लाग से जादा नए अवसर बनेंगे यहां दूसरे उद्योगों को भी बढ़ हवा मिलेगा नई सप्लाइच चेंज बनेगी देश्ता निर्याद बढ़ेगा आमदनी बढ़ेगी और भाई और बहनों इस अवद्योगी प्रगति के लिए जो आधूनिक इंफ्रास्रक्टर और कनेक्टिविटी चाहिए महराष्टर उसके लिए भी तैयार हो रहा है नए हाइवेच एक्सप्रेस वेच सम्रद्धी महामार्ग वोटर और एर कनेक्टिविटी का विस्तार महराष्टर नई आउद्योगी क्रांति के लिए कमर कस चुका है ताथ्यों मैं मानता हूं महराष्टर की पहु आयामी प्रगति का अगर कोई पहला नायक है तो वो है यहां का किसान जब महराष्टर का विदर्व का किसान खुशाल होगा तबी देज भी खुशाल होगा इसलिए हमारी डबल इंजिन सरकार मिलकर किसानों की सम्रुद्धी के लिए काम कर रही है आप देखिए पी एम किसान सम्मान निति के रूप में केंद्र सरकार छे हजार रुपिय किसानों के लिए बेजती हैं महराज्चा सरकार उसमें छे हजार रुपिया और मिलाती है महराज्चा के किसानों को अब बारा हजार रुपिया सालाना मिल रहा है फसलों के नुक्सान की कीमत किसान को न चुकानी पड़े इसके लिए हमने एक रुपिये में फसल भीमा देना शुरू किया है महराज्चा की एकनाच सिंदेजी की सरकार ने किसानों का बिजली बिल भी जीरो कर दिया है इस छेत्र में सिंद्चाई की समस्या के समाधान के लिए हमारी सरकार के समय से ही कई प्रयाश शुरू हुए थे लेकिन बीच में ऐसी सरकार आ गई जितने सारे कामों पर ब्रेक लगा दिया इस सरकार ने फिर से सिंद्चाई से जुड़े प्रोजेस को गती दी है इस छेत्र में करीब पच्यासी हजार करोड उपिय की लागत से पैन गंगा नल गंगा नदियों को जोडने की परियोजना को हाली में मंजुरी दी गई है इससे नागपूर परदा अमरावती यवत्माल अकोला उल्डाना इंच जिलों में दास लाग एकड जमिन पर सीचाई की सुविदा मिलेगी साथियों हमारे महराश्त्र के किसानों की जो मांगे थी उन्हें भी हमारी सरकार पूरा कर रही है प्याज पर एक्सपोर्ट टेक्स 40 प्रतिशत से घटा कर 20 प्रतिशत कर दिया गया है खाज्य तेलों का जो आयात होता है उस पर हमने 20 प्रतिशत टेक्स लगा दिया है रिफाइंड स्वयाबीन तूरिय मुखी और पाम ओयल पर कस्टम ड्यूटी को साड़े 12 प्रतिशत से बढ़ा कर साड़े 32 प्रतिशत कर दिया है इसका बहुत भाइदा हमारे स्वयाबीन उगाने वाले किसानों को होगा जल्द ही इन सब प्रयासों के प्रणाम भी हमें देखने को मिलेंगे लेकिन इसके लिए हमें एक सावधानी भी बरतनी होगी जिस कॉंग्रेस पार्टी और उसके दोस्तों ने किसानों को इस हालत में पहुँचाया परबाद किया हमें उन्हें फिर मोका नहीं देना है क्योंकि कॉंग्रेस का एक ही मतलब है जूत तोखा और बेहिमानी इन्होंने तेलंगना में चुनाओं के समय किसानों से लोन माफी जैसे बड़े बड़े वादे की है लेकिन जब इनकी सरकार बड़ी तो किसान लोन माफी के लिए भटक रहे है कोई उनकी सुनने वाला नहीं है महाराश्त में हमें इनकी दोखे बाजी से बच कर रहना है साथियों आज जो कॉंग्रेस हम देख रहे हैं यह वो कॉंग्रेस नहीं है जिससे कभी महात्मा गांदी जी जैसे महाप्रूश चुड़े थे आज की कॉंग्रेस में देज भक्ति की आत्मा दम तोड़ चुकी है आज की कॉंग्रेस में नफ्रत का भूत दाकिल हो गया है आप देखिए आज कॉंग्रेस के लोकों की भाषा उनकी बोली विदेशी धर्ति पर जाकर उनके देश विरोधी एजण्डे समाज को तोड़ना देश को तोड़ने की बात करना भारतिय संस्कृति और आस्ता का अपमान करना कि वो कॉंग्रेस है जिसे टुकडे टुकडे गैंग और अर्बन नक्सल के लोग चला रहे हैं आज देश की सबसे ब्याइबान और सबसे ब्रस्त कोई पार्टी है तो वो पार्टी कॉंग्रेस पार्टी है देश का सबसे ब्रस्त परिवार कोई है तो वो कॉंग्रेस का साही परिवार है ताथियों जिस पार्टी में हमारी आस्ता और संस्कृति का जरासा भी सम्मान होगा वो पार्टी कभी गणपती पूजा का विरोध नहीं कर सकती लेकिन आज की कॉंग्रेस को गणपती पूजा से भी नफ्रत है महरास्त्र की धर्थी गवाह है आजादी की लड़ाई में लोकमाने तिलकर के नेत्रतों में गणपती उत्सव बारत की एकता का उत्सव बन गया था गणपती पूजा से भी चीड है मैं गणेस पूजन कारकें में चला गया तो कॉंग्रेस का तुष्टी करन का भुज्जाग उठा कॉंग्रेस गणपती पूजा का विरोध करने लगी तुष्टी करन के लिए कॉंग्रेस कुछ भी कर रही है आपने देखा है करना टका में तो कॉंग्रेस सरकार ने गणपती बप्पा को ही सलाखों के पीछे डाल दिया गणपती की जिस मुर्ती की लोग पूजा कर रहे थे उसे पुलिस वेन में कैद करवा दिया महराश्टल गणपती ची आराध ना करीद होता आणि करना टकात गणपती ची मुर्ती पूलिस वेन मद्दे होती पूरा देश गणपती के इस अपमान को देख कर आक्रोशित है मैं हरान हो इस पर कॉंग्रेस के सयोकों के मुझ पर भी ताला लग गया है उन पर भी कॉंग्रेस की संगत का ऐसा रंग चड़ा आए कि गणपती के अपमान का भी विरोध करने की उनमें हिम्मत नहीं बची है भाई और बेनों हमें एक जुठ होकर कॉंग्रेस के इन पापों का जबाब देना है हमें परंपरा और प्रगती के साथ खड़ा होना है हमें सम्मान और विकास के एजेंडे के साथ खड़ा होना है हम साथ मिलकर महराष्ट की अस्विता को बचाएंगे हम सब साथ मिलकर महराष्ट का गवरव और बढ़ाएंगे हम महराष्ट के सपनों को पूरा करेंगे इसी भाव के साथ इतनी बड़ी तादार में आकर के इस महत्पूर योजनाओं को आपने जो उसकी ताकत को सम्या है इन योजनाओं का विदर्प के जीवन पर हिंदुस्तान के सामान निव्यक्ति के जीवन पर कैसा प्रभाव होना है ये आपकी विदार सभा के कारण मैं इसे महसूस कर रहा हूँ मैं एक बार फिर सभी विश्व कर्मा साथ्यों को पिदर्प के और महराज्ट के सभी मेरे भाई भहनों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ मेरे साथ बोलिये भारत माता की दोनों हाथ उपर करके पूरी ताकत से भारत माता की भारत поэтому कि जहातु बहुद दनेवां का वर्धेमदे पंत्र धान नरेंद्र मोधी बोला थो ते कॉंझ्रेस हे घरान हे सर्वाद भर अंपन तेनि कॉंख्रेस वर्डिका के ले ली तसा सोयुधा विश्यान वर देखिलतानी भाष्शक के लिला है या सोबत तर्च बातमी पतला है